नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। तो जहां पर हम बात करते हैं फ्रॉड की, तो यहां हमारे सामने जो न्यूज़ आ रही है उसके आधार पर आप ये मान सकते हैं कि जो DHFL bank loan scam है ये इंडिया का biggest bank fraud case आप मान सकते हैं, जो लगभग 34,615 करोड़ रुपए का घोटाला है। इसलिए न्यूज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ आप देख भी सकते हैं CBI books DHFL's Kapil and Dheeraj Wadhawan others in India's biggest bank fraud of 34,615 crore. मतलब ये इंडिया का सबसे बड़ा बैंक फ्रॉड जो केस है, जो स्कैम है, वो आप मान सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में काफ़ी डिटेल में और डिस्कस करेंगे काफ़ी कुछ। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। तो देश में एक बार फिर से बड़ा बैंक घोटाला जो है हमारे सामने आया है। यहाँ पर मूल्य के लिहाज से देखें हम, value of the terms of money, तो देश के इतिहास का सबसे बड़ा बैंक घोटाला भी आप इसे बोल सकते हैं। और इस घोटाले में 17 बैंकों से 34,615 करोड़ रुपए की जो धोखाधड़ी है वो हमारे सामने आई है। तो देश के सबसे बड़े इस बैंक घोटाले में दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के जो पूर्व अध्यक्ष हैं, जिनका नाम है कपिल वाधवान, और उसके अलावा जो डायरेक्टर हैं धीरज वाधवान, और रॉयल्टी क्षेत्र की 6 कंपनियों के खिलाफ जो है मामला दर्ज हुआ है। और ऐसे में सीबीआई ने इन सबको अरेस्ट भी कर लिया है। तो अभी ये सीबीआई की गिरफ्त में है। और देखा जाए तो इन सब के ऊपर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के नेतृत्व वाले 17 बैंकों ने 34,615 करोड़ रुपए की जो धोखाधड़ी है उसका जो आरोप है वो लगाया है। और देखिए, पहले हम जानते हैं DHFL के बारे में। DHFL का फुल फॉर्म है Dewan housing finance corporation limited. अब देखिए, इस, इस, इसकी स्थापना हुई थी 1984 के अंदर, और सीईओ जो है इसके वो कपिल वाधवान है, और इसकी एसेट जो वैल्यू है वो 1.1 लाख करोड़ रुपए हैं। और इसका जो पेरेंटियल ऑर्गेनाइजेशन है वो है पिरामल ग्रुप। पिरामल ग्रुप ने इसको 2021 सितंबर में खरीदा था। तो DHFL को एक्वायर किया था पिरामल ग्रुप ने सितंबर 2021 के अंदर। और पिरामल एंटरप्राइजेज लिमिटेड ने ये जो दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड है, जो कहीं ना कहीं काफ़ी संकटाग्रस्त जो परिस्थिति उससे गुजर रही थी, उसको 38,050 करोड़ रुपए में खरीदा था, एक्वायर किया था। और जनवरी 2021 में पिरामल ग्रुप DHFL को खरीदने की दौड़ में सबसे सफल, जो एक तरीके से आप बोली दाता मान सकते हैं, जो बाइवर मान सकते हैं, उसके रूप में हमारे सामने आया था। और Piramal capital and housing finance limited ने DHFL के जो ऋणदाताएं हैं इनको 34,250 करोड़ रुपए का भुगतान भी किया था। क्योंकि ये जो कंपनी है दरअसल ये कंपनी डूब रही थी, तो इसको एक्वायर किया फिर पिरामल जो हाउसिंग लिमिटेड है उसने। और जो इनके जो कर्जदार हैं इनको पैसे भी दिए गए पिरामल ग्रुप की तरफ से। और देखा जाए तो 3,800 करोड़ रुपए की जो नकदी है वो भी उपलब्ध थी DHFL के पास में, जो भी कर्जदाताओं को ही दे दी गई थी।
अब देखिए यहाँ पर देखा जाए तो सीबीआई ने ये कहा है कि 12 ठिकानों पर, 12 लोकेशंस पर मुंबई के अंदर सीबीआई जो है सर्चिंग कर रही है। और वैसे भी देखिए हमने अब तक एजीबी शिपयार्ड जो है उसके बारे में सुना था कि ये भारत का सबसे बड़ा एक तरीके से बैंक फ्रॉड केस है जो लगभग तेईस हज़ार करोड़ रुपए का है। इसके लिए बहुत से न्यूज़ हमारे सामने आई हुई थी कि ये इंडिया का सबसे बड़ा लोन स्कैम है। लेकिन इसके बाद में जो अभी DHFL से संबंधित न्यूज़ है तो DHFL जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा बैंक फ्रॉड जो केस है वो बन गया है। सीबीआई ने ये जो कार्रवाई है ये 11 फरवरी 2022 को बैंकों से मिली शिकायत के आधार पर करी थी। और इससे पहले 2021 के अंदर यदि हम बात करें तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने भी सीबीआई को पत्र लिखकर DHFL के जो प्रमोटर्स हैं और जो मैनेजमेंट है उसकी जांच करने की बात जो है सीबीआई को कही थी। और उसके बाद में सीबीआई ने इसके ऊपर जांच शुरू की और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने जो आरोप लगाया है वो आप जरूर सुन सकते हैं। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने यह आरोप लगाया है कि DHFL ने 2010 से लेकर 2018 के बीच में 17 बैंकों के एक कॉन्सोर्टियम से अलग-अलग जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसके लिए बयालीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का जो कर्ज है वो लिया था। लेकिन बाद में 2019 के बाद में इस DHFL ने जो ये जो कर्ज है ये चुकाना बंद कर दिया, जिसके बाद में बैंकों ने कंपनी के खातों को नॉन परफॉर्मिंग एसेट करार दे दिया और उधार देने वाले बैंकों ने अलग-अलग समय पर कंपनी के खातों को एनपीए घोषित कर दिया। मतलब जैसे जैसे कर्जदाता, जैसे जैसे कर्ज बढ़ता गया वैसे वैसे बैंकों ने इनके जो खाते हैं जो बैंकों में खुले हुए थे DHFL के, उनको एनपीए करार दे दिया। अब देखिए थोड़ा सा एनपीए के बारे में आप यहाँ पर जान सकते हैं। इसको देखिए सिंपल भाषा में आप ये समझ सकते हैं, जब कोई देनदार जो होता है, मतलब किसी ने व्यक्ति ने किसी से लोन लिया है तो उसको वापस पैसे देने हैं तो वो देनदार हुआ। तो जब कोई देनदार अपने बैंक को ईएमआई के जो भुगतान है वो देने में विफल रहता है तो उसके ऋण खाते को, उसके एक तरीके से लोन अकाउंट को नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो है वो करार दिया जाता है, मतलब गैर निष्पादित जो परिसंपत्ति है वो कहा जाता है। अब नियमों के अनुसार क्या है कि जब किसी ऋण की जो ईएमआई है, जो लोन की जो ईएमआई है, जो प्रिंसिपल है, जो इंटरेस्ट है, उसका भुगतान नियत तारीख से 90 दिनों के भीतर भीतर नहीं किया जाता तो ये जो पूरा अकाउंट है, ये अकाउंट जो है वो एनपीए में चला जाता है, ये एक नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाता है। और इसको आप एक तरीके से ऐसे भी ले सकते हैं कि जब बैंकों को कर्ज का रिटर्न मिलना बंद हो जाए तो वह उसके लिए एनपीए या बैड लोन हो जाता है, मतलब वो जो लोन है वो बैंकों के लिए बैड लोन करार दिया जाता है। तो बैड लोन की परिभाषा भी वही है जो एनपीए की है। तो बैड लोन का जो टर्म है वो भी कई बार न्यूज़ में कवर किया जाता है। तो ये है नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो जैसे जैसे कर्ज बढ़ता गया DHFL के जो खाते हैं वो एनपीए में जाते गए और ये 17 बैंकों की हम बात कर रहे हैं। और बाद में देखिए इसके ऊपर जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन जो है जनवरी 2019 में शुरू हुई और फरवरी 2019 में बैंकों की कमेटी ने जो केपीएमजी ग्रुप है, जो केपीएमजी ग्रुप है उसको 1 अप्रैल 2015 से लेकर 31 दिसंबर 2018 तक DHFL की जो स्पेशल समीक्षा जो ऑडिट है उसके लिए नियुक्त किया। तो केपीएमजी ने यहाँ पर ऑडिट करी किसकी, DHFL की, और तारीख यहाँ पर आप देख सकते हैं 2015 से लेकर 2018 के ट्रांजैक्शंस की। अब इसके बाद में जब ये ऑडिट हमारे सामने आई तो ऑडिट में ये कहा गया कि DHFL जो है वो प्रमोटर्स के साथ में इक्वलिटी रखने वाली छियासठ जो इंस्टीट्यूशन है, 66 जो इंस्टीट्यूशन है, उनको उनतीस हज़ार सौ करोड़ रुपए दे चुका है। इसमें से भी यदि हम बात करें तो उनतीस हज़ार आठ सौ उनचास जो करोड़ रुपए हैं वो अभी भी बकाया हैं। और इसी वजह से बैंकों ने आरोप लगाया जो पैसे लिए गए थे दीवान हाउसिंग फाइनेंशियल लिमिटेड के जो डायरेक्टर्स हैं उनके द्वारा, तो इन्होंने अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए ही ये जो पैसा है वो इन्वेस्ट कर दिया। कई लोगों ने ज़मीनें खरीद ली, कई लोगों ने और कुछ खरीद लिया, और इसी वजह से ये जो पूरा DHFL का ये जो बैंक है ये डूबत में चला गया। अब देखा जाए तो ये जो स्कैम है इसकी संख्या नंबरों में हमारे सामने काफ़ी ज़्यादा आती है। चौंतीस हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ रुपए कोई कम रकम नहीं है, और भारत में इससे पहले इतना बड़ा बैंक लोन स्कैम जो है हमें देखने को नहीं मिला है। अब सीबीआई ने यहाँ पर दोनों डायरेक्टर्स को, एक तो सीईओ और एक एमडी जो है, इन्हें गिरफ्तार कर लिया है और इसके ऊपर जो जांच है अभी भी चल रही है। मुंबई में और अलग-अलग ठिकानों के ऊपर जो सर्चिंग ऑपरेशंस है वो सीबीआई के द्वारा स्टार्ट हो चुके हैं। तो हमें देखना होगा आगे इसके ऊपर हमें क्या अपडेट देखने को मिलती है। और साथ ही यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो कंप्लीट फाउंडेशन लाइव बैच जो है वो शुरू हो चुका है बाइलिंगुअल, और ये उनतीस जून से शुरू होने वाला है फॉर द यूपीएससी 23 एंड 24, जिसमें pre plus mains plus C SAT तीनों की तैयारी करवाई जाएगी। तो आप इसको एनरोल अभी के अभी कर सकते हैं। इसके लिए आपको अड्डा 247 जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करना होगा। यूपीएससी वर्टिकल में जाके आप इसकी और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है वो गेन कर सकते हैं। और इतने कम प्राइस सेगमेंट में इससे शानदार जो कोर्स है आपको शायद ही कहीं देखने को मिले for the UPSC civil services examination. आप चाहे कॉलेज बिगिनर हो या फिर आप अगले साल के लिए अटेम्प्ट दे रहे हो, आप इस कोर्स को एनरोल बिल्कुल करिए। ये शानदार कोर्स जो है वो शुरू होने वाला है उनतीस जून से। और साथ ही सब्सक्राइब कीजिए अड्डा 247 यूपीएससी चैनल को, लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching. इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।